नमस्कार, मैं विष्णु शर्मा आप सभी का आपके ही अपने चैनल vishnu_Atp में हार्दिक स्वागत करता हूं। और आज फिर से लेकर आया हूं बहुत ही अच्छी Moral Story। बहुत लॉन्ग नहीं है लेकिन बहुत ही अच्छी स्टोरी, आपको नए नए वर्ड्स की मीनिंग जानने को मिलेगी। इसके अलावा हर एक वर्ड की मीनिंग आपको यहाँ पे समझने को मिलेगी। तो देखिए आपके बहुत सारा काम यहाँ पे होने वाला है। वर्ड मीनिंग, वर्ड को पढ़ना, उसका प्रोनाउंसिएशन कैसे करना है, वोकेबलरी, इसकी मीनिंग और ग्रामेटिकल पोर्शन जो भी है, टेंस रिलेटेड या फिर ग्रामेटिकल जो भी चीज़ है, फर्स्ट फॉर्म सेकंड फॉर्म, सब यहाँ पे क्लियर होने वाला है। चलिए स्टार्ट करते हैं। पसंद आने प्लीज लाइक करेंगे। आज की स्टोरी का टाइटल है The magic mantra। Magic mantra यानी जादुई मंत्र, ठीक है। मंत्रा को ऐसे मंत्र बोलते हैं, मैजिक यानी जादुई। तो ऐसे टाइटल क्यों दिया गया है, बहुत ही अच्छी स्टोरी। चलिए स्टार्ट करते हैं। पसंद आएगा तो प्लीज लाइक करेंगे। सबसे पहला सेंटेंस देखते हैं। Once there lived a poor Brahmin in a village. इतना ट्रांसलेट आप आराम से कर लोगे। एक बार, देयर सब्जेक्ट है, कोई मीनिंग नहीं निकालेंगे। लिव्ड रहते थे, अ पुअर एक गरीब, ब्राह्मण यानी ब्राह्मण, इन यानी में, अ विलेज यानी एक गांव, एक गांव में एक बार एक गरीब ब्राह्मण रहते थे। क्लियर हो गया। अब आगे बढ़ते हैं। He earned his livelihood with great difficulty. He यानी वह, अर्न कमाता था, ये सेकेंड फॉर्म है, अर्न कमाना, अर्न कमाता था, हिज यानी अपनी, हिज यानी वैसे तो उसकी होता है लेकिन आप स्टोरी में अपनी के लिए भी यूज कर सकते हो। अपनी लाइवलीहुड यानी जीविका, रोटी कपड़ा मकान जिसे कहते हैं, लाइवलीहुड अपनी जीविका कमाता था। विथ, विथ यानी से, किससे, ग्रेट डिफिकल्टी यानी क्या होता है, कठिन मेहनत से, यानी बहुत कठिनाई से, ग्रेट डिफिकल्टी यानी बहुत कठिनाई से अपनी जीविका चलाता था, कमाता था। वन डे एक दिन, ही सॉ उसने देखा, ही यानी वह भी होता है, उसने होता है। अब ऐसे तो नहीं बोलेंगे वह देखा, ऐसे नहीं बोलते ना, इसलिए उसने देखा। सी सॉ सेकेंड फॉर्म है, उसने देखा। कालिदास, कालिदास को आप सभी को पता है संत कितने आ, ये प्रसिद्ध हैं। Kalidas in the temple, in यानी में, द टेम्पल यानी मंदिर, मंदिर में कालिदास को देखा। द ब्राह्मण थॉट, ब्राह्मण ने सोचा, थॉट यानी सोचा, थिंक सोचना, थॉट सोचा। क्या सोचा देखिए ब्राह्मण। Kalidas is a great scholar, Kalidas is यानी है, अ यानी एक, ग्रेट यानी महान, स्कॉलर यानी विद्वान, एक महान विद्वान है। Why not use this opportunity, why not, why not यानी क्यों नहीं, यूज, यूज यानी उपयोग करना, इस्तेमाल करना, दिस अपॉर्चुनिटी इस मौके का, क्यों ना इस मौके का इस्तेमाल किया जाए, उपयोग किया जाए। एंड आस्क और पूछा, ठीक है, ऐसे ऐसे सोचा कि भाई महान विद्वान है, क्यों ना इस मौके का फायदा उठाया जाए, मतलब पूछा, उपयोग किया जाए। और उसने पूछा, हिम यानी उससे, किनसे, कालिदास जी से।
For some wise suggestion to earn well, for, for यानी के लिए, किसके लिए, सम कुछ, वाइज सजेशन, वाइज यानी होता है बुद्धिमान या बुद्धिमानी भरा, सजेशन, सजेशन का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है, अ, सुझाव, बुद्धिमानी भरा सुझाव, कोई बुद्धिमान सुझाव यानी अच्छा सुझाव बोल सकते हैं। To earn money, to earn कमाने के लिए, वेल सॉरी मनी बोल दिया मैं, वेल यानी होता है अच्छा, यानी अच्छा कमाने के लिए कोई अच्छा उपाय बताओ, कोई बुद्धिमानी भरा उपाय बताइए, उसने पूछा। ठीक है, तो आस्क यानी कुछ चीज पूछना भी होता है, कुछ चीज मांगना भी होता है। तो उन्होंने कहा भी ऐसे ऐसी चीज आप मुझे बताइए, कुछ तरीका कि अच्छे से कमा सकूं, अर्न वेल यानी अच्छी कमाई हो सके। बहुत सजेशन ऐसे पढ़ते हैं, सजेशन ऐसे पढ़ना में, ठीक है। अब चलिए देखते हैं, द ब्राह्मण अप्रोच्ड कालिदास, ब्राह्मण अप्रोच यानी पहुंच, अप्रोच यानी पहुंचा, कालिदास यानी कालिदास के पास पहुंचा, रीच यानी भी पहुंचना होता है। एंड विथ ऑल हम्बलनेस, और विथ यानी साथ में, ऑल यानी सभी, हम्बलनेस, हम्बलनेस यानी विनम्रता, पूरी विनम्रता के साथ, ऑल यानी पूरी भी यूज कर सकते हैं, पूरी विनम्रता के साथ, एंड आस्क्ड और पूछा, ठीक है। तो आस्क यानी पूछना भी होता है और कुछ करने के लिए कहना भी होता है। देखिए यहाँ पे क्या कर रहे हैं वो, उन्होंने क्या कहा देखिए, ओ ग्रेट स्कॉलर, हे महान विद्वान, हे महान पंडित, तो स्कॉलर विद्वान पंडित है ना, इसे हम क्या कहते हैं, स्कॉलर कहते हैं। हे महान विद्वान, I am a very poor Brahmin, I am मैं हूं, अ यानी एक, वेरी यानी बहुत, पुअर यानी गरीब, ब्राह्मण यानी ब्राह्मण, मैं एक बहुत गरीब ब्राह्मण हूं। I look upon you, look upon you यानी मैं आपको देखता हूं, ऐसे इसका मीनिंग होता है, या आपसे कुछ चाहता हूं, इस प्रकार से भी मतलब निकाल सकते हैं, लेकिन आई लुक अपॉन यू मैं आपको देखता हूं, टू नो जानने के लिए, ठीक है। द मंत्रा, मंत्रा तो मैं आपसे वही बोलते हैं ना कि कुछ चीज मांगना चाहता हूं, इस प्रकार का यूज करते हैं। टू नो जानने के लिए, द मंत्रा, मंत्रा यानी मंत्र, मैं आपके लिए मंत्र जानना चाहता हूं। टू अर्न वेल अच्छी तरीके से कमाने के लिए, भाई अच्छी तरीके से कमाने के लिए कुछ मंत्र जानना चाहता हूं। And lead a decent living, and lead, lead यानी आगे बढ़ना, जीवन निर्वहन करना, अ डिसेंट यानी एक, डिसेंट यानी होता है शालीन, क्या होता है डिसेंट यानी शालीन, उचित, अच्छा, लिविंग यानी जीवन, मैं अच्छा जीवन आगे जीना चाहता हूं, उसके लिए कुछ मंत्र बताइए। Kalidas thought for a while, Kalidas ने थॉट यानी सोचा, फॉर अ वाइल यानी कुछ देर के लिए, तो उसे हम फॉर अ वाइल बोलते हैं, कुछ देर के लिए, फॉर यानी के लिए, वाइल दौरान, कुछ देर, कुछ देर के लिए सोचा, एंड सेड और कहा, गुरुजी I can suggest you a way of earning. I can suggest, I can मैं कर सकता हूं, सजेस्ट, सजेस्ट यानी होता है सुझाव, मैं सुझाव दे सकता हूं, यू यानी आपको, a way of earning, a way यानी एक रास्ता, ऑफ अर्निंग यानी कमाई का, मैं आपको कमाई का एक रास्ता का सुझाव दे सकता हूं कि आप कैसे कमा सकते हो। बट लेकिन that will require more hard work, लेकिन दैट विल उसे या वो, विल गागी गे फ्यूचर टेंस है रिक्वायर, उसके लिए रिक्वायर यानी जरूरत होगी, उसके लिए जरूरत होगी मोर हार्ड वर्क, मोर यानी ज्यादा, हार्ड वर्क यानी कठिन परिश्रम, उसके लिए और कड़े परिश्रम की जरूरत होगी। देन, देन यानी कंपेयर में, किससे कंपेयर में, just performing religious duty, just सिर्फ परफॉर्मिंग, परफॉर्मिंग यानी करना, रिलीजियस, रिलीजियस यानी होता है धार्मिक, ड्यूटीज यानी कर्तव्य, क्या कार्य बोल सकते हैं। तो जब आप धार-, धार्मिक अनुष्ठान करते हैं, धार्मिक, अ, कर्तव्य काम करते हैं, केवल उसे करने के अलावा, ठीक है, उसे करने के अलावा आपको कठिन परिश्रम करना पड़ेगा। सिर्फ पूजा पाठ करने से कुछ नहीं होगा, मैं आपको जो बता रहा हूँ वो भी आपको करना पड़ेगा, तभी आप अच्छा जीवन जी सकते हो, अच्छा कमा सकते हो। Will you be able to do that, will you be able, क्या आप सक्षम होगे, विल गागी गे होगे, ठीक है, तो विल पहले लगा तो इंटरोगेटिव बन गया यानी कि प्रश्नवाचक। Will you be able, be able यानी बी यानी होना, एबल यानी सक्षम होना, टू डू यानी करने के लिए, दैट यानी वह, क्या आप वो करने के लिए सक्षम होंगे, क्या आप ये चीज कर पाएंगे, एबल यानी कुछ चीज कर पाना। Eager to step up, eager to step up यानी उत्सुकता से आगे आए, ईगर टू स्टेप अप यानी उत्सुकता से आगे आए, उत्सुकता पता है ना, अरे वाह बहुत अच्छा बता दिए, पैसा कमाएंगे, मन में थोड़ी उत्सुकता होती है, उसे बोलते हैं ईगर। तो उत्सुकता से आगे आए और हिज लिविंग अपनी जीविका के लिए, द ब्राह्मण नोडेड, ब्राह्मण ने नोडेड यानी होता है हामी में सिर हिलाना, हाँ ऐसे बोलता है ना, यस, देखिए हाँ, सिर हिलाते हुए बोला तो नोडेड यानी सिर हिलाना हामी में कि हाँ। तो उन्होंने कहा हाँ भाई आप जो बोल रहे हो उसके अलावा, पूजा पाठ के अलावा मैं वो भी कर लूंगा जो आप बोल रहे हो, भाई कमाना तो है मुझे। चलिए देखते हैं उसके बाद क्या हुआ, बस लास्ट पेज बचा है। Whatever you earn, whatever यानी जो कुछ भी, यू अर्न तुम कमाते हो, जो कुछ भी, जो कुछ भी आप कमाते हो, फ्रॉम, फ्रॉम यानी से, किससे, योर रिलीजियस वर्क आपके धार्मिक कार्यों से, कार्य से, आपके धार्मिक कार्य से आप जो कुछ भी कमाते हो, buy with it a coconut, buy खरीदो, विथ यानी से, इट यानी इससे, ठीक है, उससे, अ कोकोनट एक नारियल खरीदो उस पैसे से, एंड रिसाइट अ मंत्रा, और रिसाइट यानी दोहराना, उच्चारण करना, और दोहराओ अ मंत्र, एक मंत्र का उच्चारण करो, एक मंत्र दोहराओ। टू इंप्रेस, टू इंप्रेस यानी प्रभावित करने के लिए, प्रभाव डालने के लिए, इंप्रेस करना किसी को अपनी ओर, है ना, आकर्षित करना बोल सकते हैं। तो प्रभाव डालने के लिए गॉडेस लक्ष्मी, गॉडेस यानी देवी, गॉड यानी देवता, गॉडेस यानी देवी, देवी लक्ष्मी को इंप्रेस करने के लिए, प्रभावित करने के लिए एक नारियल ले आओ पैसे का और मंत्र को दोहराओ। तो देखिए क्या मंत्र बता रहे हैं। व्हेन यू डू दैट, जब आप डू दैट यानी वैसा करते हो, जब आप ऐसा करते हो, don't forget to drop a coin in a box every day. Don't forget, ये डोंट क्या है, डू नॉट यानी मत करना, मत होना, उसे डोंट कहते हैं। डोंट फॉरगेट, तो फॉरगेट यानी होता है भूलना, तो डोंट फॉरगेट यानी मत भूलना। ऐसे फॉरगेट लिखा हुआ है लेकिन हम इसे आर थोड़ा सा साइलेंट धीरे से बोलते हैं, फॉरगेट ऐसे बोलते हैं, लेकिन फॉरगेट बोलोगे तो भी कोई बात नहीं है। फिर भी मैं आपको बताना जरूरी समझता हूँ कि फॉरगेट थोड़ा सा साइलेंट, जैसे डॉक्टर नहीं बोलते डॉक्टर, टीचर, ऐसे र आर थोड़ा सा साइलेंट ही होता है। क्या बोल रहे, डोंट फॉरगेट, भूलना मत, टू ड्रॉप यानी गिराना, टू ड्रॉप यानी गिराना, अ कॉइन एक सिक्का, इन यानी में, अ बॉक्स एक बॉक्स में, एवरी डे प्रतिदिन यानी रोज, एवरी डे यानी रोज। आप ये सब करना और रोज बॉक्स में एक सिक्का गिराना मत भूलना। सेड कालिदास, कालिदास ने कहा। दिस वे, दिस वे यानी इस प्रकार, अलग अलग मतलब मत निकालेंगे। दिस वे वह रास्ता, ऐसे नहीं, दिस वे यानी इस प्रकार, goddess Lakshmi, Devi Lakshmi, will be pleased, will be यानी होंगी, हो जाएगी, क्या हो जाएगी, प्लीज्ड, प्लीज्ड यानी होता है प्रसन्न, प्लीज यानी कृपया, लेकिन प्लीज्ड यानी प्रसन्न हो जाना, खुश हो जाना, खुश हो जाएँगी, प्रसन्न हो जाएँगी। And she will shower, and she will वह करेगी, मतलब शावर, ऐसा मतलब शावर, शावर करना यानी क्या होता है, बौछार कर देना। और शी विल वह करेगी, शावर यानी बौछार कर देगी, हर ब्लेसिंग उसकी या अपनी, ब्लेसिंग्स यानी आशीर्वादों का, ब्लेसिंग यानी होता है आशीर्वाद, आशीर्वाद का बौछार कर देगी। ऑन यू यानी तुम पर, ऑन यानी पर, तुम पर बरसात कर देगी। The Brahmin promise to follow the suggestion, the Brahmin, ब्राह्मण ने प्रॉमिस्ड यानी वादा किया, वचन दिया, टू फॉलो यानी अनुसरण करने का, फॉलो करना यानी किसी चीज को मानना, अनुसरण करना, वैसे उस काम को करना, फॉलो करना, पीछा करना भी होता है, तो अनुसरण करने का वादा किया। द सजेशन यानी सुझाव का, डिलिजेंटली, डिलिजेंटली का सॉरी डिलिजेंटली, तो डिलिजेंटली का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है लगन से, तत्पर होकर, एकदम मन से जिसे कहते हैं। तो मन से उन्होंने प्रॉमिस किया भाई कि ये काम मैं करूंगा, प्रॉमिस करता हूं। ही वर्शिप्ड, और उसने वर्शिप्ड यानी होता है पूजा की, गॉडेस लक्ष्मी, देवी लक्ष्मी की पूजा की। रिसाइट यानी दोहराया, The mantra, मंत्र को दोहराया, जो भी मंत्र दिए होंगे। एंड ड्रॉप्ड अ कॉइन, और ड्रॉप्ड यानी गिराया, अ कॉइन यानी सिक्का, इन द बॉक्स, बॉक्स में, डिब्बे में, विदाउट फेल। विदाउट फेल का मतलब क्या होता है, एक साथ लीजिए विदाउट फेल, इसका मतलब होता है बिना चूके, यानी जरूर, अवश्य ही, बिना फेल हुए, तो विदाउट फेल यानी बिना चूके, यानी उनसे चूक नहीं होती थी, हर बार ये काम भूलते नहीं थे, जरूरी है ना, जरूर ही, अवश्य ही वो एक सिक्का डालते थे, उसे विदाउट फेल कहते हैं। जो काम को ना भूलना, जो काम करने के लिए कहा है, बिना भूले वो एक सिक्का डालते ही थे। डे पास्ड यानी दिन गुजरे, दिन गुजरे। एंड आफ्टर अ मंथ, और आफ्टर यानी के बाद, अ मंथ यानी एक महीने के बाद, द ब्राह्मण रियलाइज्ड, ब्राह्मण को एहसास हुआ, रियलाइज यानी कुछ एहसास होना, एहसास हुआ, दैट, दैट यानी कि एहसास हुआ कि हिज, हिज सिचुएशन, उसकी सिचुएशन यानी स्थिति, यानी उसके जो हालात जिसे कहते हैं, तो ये सिचुएशन नहीं लिखा हुआ है, सिचुएशन, तो यहाँ पर भी शन पढ़ते सिचुएशन, उसके हालात हैड नॉट चेंज, हैड के साथ थर्ड फॉर्म चेंज का थर्ड फॉर्म चेंज्ड यानी दिया, लिया, चुका, चुकी, तो हालात हैड नॉट चेंज यानी नहीं बदले, नहीं बदले, सॉरी, उसके हालात नहीं बदले। इतना करने के बाद भी अपसेट, अपसेट यानी होता है परेशान, परेशान। ही वेंट टू कालिदास, वह वेंट यानी गए, गो वेंट गॉन तीन फॉर्म होता है तो वेंट का यूज करेंगे गए, वह गए। टू कालिदास, ये प्रपोजिशन है, टू का यूज करते हैं संबंध बताएँ, किसके पास गए, कहाँ गए, तो हम वहां पे टू का यूज करते हैं। टू कालिदास यानी कालिदास के पास गए, एंड सेड और कहा, ठीक है, परेशान होकर कालिदास के पास गए और कहा, ओ ग्रेट स्कॉलर, हे महान बुद्धिमान, आई वर्कड हार्ड, मैंने या फिर मैं, मैंने भी होता है, वर्कड मेहनत की, वर्क यानी काम करना, वर्क सेकेंड फॉर्म काम की, मैंने काम किया या फिर मेहनत की, हार्ड यानी कठिन, मैंने कठिन मेहनत की, एज पर, एज पर यानी होता है के अनुसार, किसके अनुसार, योर सजेशन, आपके सुझाव, आपके सुझाव, आपके सुझाव के अनुसार मैंने कड़ी मेहनत की। बट लेकिन नथिंग हैज चेंज्ड, यहां पर भी देखिए हैज के साथ थर्ड फॉर्म लगा है चेंज्ड, तो यहां पर हुआ है, दिया है, लिया है, चुका है, चुकी है, और वहां पे क्या था, हेड के साथ थर्ड फॉर्म लगा हुआ था, है ना, वहां पे हेड के साथ थर्ड फॉर्म लगा हुआ था। तो देखिए अभी तो हमने पढ़ा था ना, वहां पे हेड, देखिए हेड के साथ थर्ड फॉर्म, तो दिया था, लिया था, चुका था, चुकी, लेकिन हैज या हैव के साथ तो लिया है, दिया है, चुका है, चुकी है। तो देखिए बट लेकिन नथिंग हैज चेंज्ड, कुछ भी नहीं बदला है, कुछ भी नहीं बदला है। ही कंप्लेन्ड, उसने कंप्लेन यानी शिकायत, लेकिन कंप्लेन्ड सेकेंड फॉर्म, उसने शिकायत की, कुछ भी नहीं बदला, आपने बताया इतना सारा।
Pointing to the box, pointing to box, pointing यानी इशारा करना, इशारा करते हुए, बॉक्स की तरफ इशारा करते हुए, कालिदास आस्क्ड द ब्राह्मण, कालिदास ने आस्क्ड यानी पूछा, द ब्राह्मण, ब्राह्मण से पूछा, how many coins do you have. How many, how many का यूज कब करते हैं? जब हम किसी चीज को गिन सके, कितना, हाउ मच जिसे हम गिन ना सके, शक्कर वक्कर हो गया बहुत सारा, तो हाउ मच, हाउ मच यानी इसे हम कॉइन गिन, कितने शक्कर हैं नहीं गिन सकते। आपके सिर में कितने बाल है बहुत सारे नहीं, तो हाउ मच हेयर बोलेंगे, हाउ मेनी हेयर नहीं बोलेंगे। लेकिन सिक्कों को तो आप कम से कम कितने भी सिक्कों हैं तो गिन ही तो सकते हैं ना, तो गिनने वाली चीज में हम हाउ मेनी लगाते हैं, नहीं गिन पाते तो हाउ मच लगाते हैं। तो देखिए हाउ मेनी कॉइन्स यानी कितने सिक्के, do you have, do you have यानी तुम्हारे पास है, हैव यानी किसी के पास कुछ चीज होना, डू यू हैव तुम्हारे पास है, तो इंटरोगेटिव जो बनाते हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में तो डू को पहले लगा देते हैं। ये ग्रामर है, टेंस में आप देख लेंगे प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के इंटरोगेटिव। डू यू हैव तुम्हारे पास कितने सिक्के हैं, थर्टी, थर्टी यानी होता है तीस, और वही थर्टीन लिखा होता है T double E N, thirteen यानी तेरह, थर्टी यानी तीस, तीस रिप्लाइड द ब्राह्मण, ब्राह्मण ने जवाब दिया कि तीस सिक्के हैं मेरे पास। How much you use to save earlier, how much कितना, you use to, use to यानी किया करते थे, सेव अर्लियर इससे पहले तुम कितना बचा लिया करते थे, कितना बचा लिया करते थे। आस्क्ड कालिदास अगेन, आस्क्ड यानी पूछा, कालिदास ने फिर से पूछा कितना बचा लिया करते थे इससे पहले। नथिंग कुछ भी नहीं। I never use to work before, तो यूज टू यानी कुछ चीज किया करते थे, तो हम वहां पे यूज टू का यूज करते हैं। तो क्या बोल रहा है, नहीं, I never use to work before, I never यानी मैं कभी नहीं, यूज टू किया करता था, वर्क यानी काम, बिफोर यानी पहले, मैं पहले कभी काम नहीं किया करता था, यानी ये बचाने का काम मैं पहले कभी नहीं किया करता था। सेड द ब्राह्मण, ब्राह्मण ने कहा, तो इससे पहले तो मैं कभी बचाया नहीं करता था, पहली बार बचाया हूं। एट दिस, एट दिस यानी इस पर, यानी इस बात पर, जब इसने कहा ना मैं तो इससे पहले बचाता ही नहीं था, इस पर कालिदास ने क्या कहा, लास्ट पैराग्राफ, कालिदास आस्क्ड, कालिदास ने पूछा, how can you say, how can you say, how यानी कैसे, कैन यानी सकना, यू यानी तुम, से यानी कहना, तुम कैसे कह सकते हो, हाउ कैन यू से तुम कैसे कह सकते हो, हाउ कैन यू रन तुम कैसे दौड़ सकते हो, हाउ कैन यू ईट तुम कैसे खा सकते हो, हाउ कैन यू थिंक तुम कैसे सोच सकते हो, कितने सारे बन सकते हैं, तुम कैसे कह सकते हो। योर सिचुएशन तुम्हारी स्थिति या तुम्हारी हालात, हैजंट चेंज, हैजंट क्या है, हैज नॉट को हैजंट लिखा हुआ है, ये भी पास्ट परफेक्ट टेंस का निगेटिव सेंटेंस है।
पास्ट नहीं, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का निगेटिव, क्योंकि हैज नॉट लिखा, हैड नॉट तो नहीं लिखा है। हैजंट चेंज, तुम कैसे कह सकते हो कि तुम्हारी परिस्थिति नहीं बदली है या नहीं बदला है, तुम्हारे हालात नहीं बदले हैं, कैसे बोल सकते हो? You have thirty coins now. You have, you यानी तुम्हारे, हैव यानी पास, तुम्हारे पास थर्टी कॉइन्स, किसी के पास कुछ चीज होता है तो हैव का यूज करते हैं। I have a mobile, मेरे पास एक मोबाइल है। I have a pen, मेरे पास एक पेन है, ऐसे। तो तुम्हारे पास तीस सिक्के हैं, नाउ यानी अब, अब तुम्हारे पास तीस सिक्के हैं। इजंट दैट इंप्रूवमेंट, इजंट यानी इज नॉट, क्या ये नहीं है, तो हम इजंट का यूज करते हैं। इजंट दैट इंप्रूवमेंट, क्या ये इंप्रूवमेंट यानी क्या होता है, सुधार, क्या ये सुधार नहीं है, क्या ये उन्नति नहीं है, क्या तुम्हें सुधार नहीं आया? With more hard work, with यानी से, मोर हार्ड वर्क यानी ज्यादा कठिन परिश्रम से, ज्यादा कठिन परिश्रम से या अधिक कठिन परिश्रम से, you can improve this further, you can तुम कर सकते हो, इंप्रूव, इंप्रूव यानी सुधार, तुम सुधार कर सकते हो, दिस फर्दर, दिस यानी इसमें, फर्दर यानी आगे, आगे तुम और भी अच्छे से सुधार कर सकते हो यदि तुम इसी प्रकार के हार्ड वर्क करोगे जैसे तुमने अभी किया। Hard work is the magic mantra to a good living. Hard work कठिन परिश्रम, इज यानी है, द magic mantra जादुई मंत्र है, टू अ गुड लिविंग यानी अच्छी जीविका के लिए, अच्छे जीवन जीने का जो जादुई मंत्र है वो क्या है, कठिन परिश्रम करना ही जादुई मंत्र है। सेट कालिदास स्माइलिंग, सेट कहा कालिदास ने, स्माइलिंग यानी मुस्कुराते हुए, तो मुस्कुराते हुए कालिदास जी ने कहा कि जो कठिन परिश्रम है यही जीवन का असली मंत्र है। आप बोलोगे बैठे बैठे अमीर बन जाऊं, बैठे बैठे पैसा मिले, तो ये तो जीवन भर तो नहीं हो सकता है। हो सकता है आपके पापा जी पैसे वाले कुछ दिन तक देंगे, लेकिन हमेशा कोई नहीं खिलाने वाले, और जिनके पिताजी पैसे वाले नहीं उन्हें तो पता ही है कठिन परिश्रम करना ही करना है। तो आप अमीर हो गरीब हो उससे मतलब मत रखिए, आपको कठिन परिश्रम करना है। यहाँ पे आपने देखा स्टोरी में पंडित जी क्या करते थे, पूजा पाठ करते थे, ठीक है, मेहनत करते थे, लेकिन उतने मेहनत में ही सोचते थे कि मेरी स्थिति बदल जाए, बैठे बैठे कुछ हो जाए, कुछ मंत्र बताओ कि जादू पढ़, जादू करूं पैसे बढ़ जाएं। तो भाई ऐसे तो होता नहीं। भगवान कहते हैं कि ठीक है आपके लिए मैं सहायता करूंगा, लेकिन जब तक आप मेहनत नहीं करोगे सहायता कहाँ से दूंगा। तो उन्होंने कहा जिस प्रकार आप पूजा पाठ से पैसा कमाते हो, कुछ कुछ आपने जमा किया, कड़ी मेहनत की, ज्यादा पूजा पाठ किया, पैसा आया, जमा शुरू किया, अब आपके पास तीस रुपए हैं, यानी तीस सिक्के हैं। इससे पहले कितने सिक्के थे आपके पास? एक भी सिक्के नहीं थे। तो देखिए आपने ज्यादा मेहनत की, ज्यादा पैसे बचाए। इसी प्रकार से आप ज्यादा और मेहनत करते जाएंगे और ज्यादा पैसा आप जमा करते जाएंगे तो आपकी जीविका अच्छी होती ही जाएगी। तो इसे हमें अपने जीवन में भी क्या करना है, अपनाना है, हमें भी कठिन परिश्रम करना है। भाई अब क्या है, जीवन मिला है, हाथ पर है, जो भी है, जैसे भगवान ने दिमाग दिया, बुद्धि दिया है, जिनके हाथ पैर नहीं होते वो भी अपने दिमाग के जोर से बहुत कुछ कर गुजरते हैं। तो आपके पास वो सब है, तो कोशिश कीजिए, कठिन परिश्रम कीजिए, कड़ी मेहनत कीजिए, हार मत मानिए, आलस मत करिए, तभी आपको सफलता मिलेगी। ये थी आज की स्टोरी, यही थी आज की magic mantra, जादुई मंत्र, जो आप कोई भी रिलीजन के हो, आज सभी के में मंत्र काम करता है। सभी आप कोई भी जाति के हो, कोई भी धर्म के हो, यदि आप जादुई या जादुई मंत्र जानना चाहते हैं वो यही है, कठिन परिश्रम, हार्ड वर्क। तो आपको आज की स्टोरी कैसे लगी, थोड़ी भी पसंद आई हो, समझाने का तरीका थोड़ा भी पसंद आता हो, कुछ भी समझ आता हो, तो प्लीज़ आपको सिर्फ एक लाइक करना होता है और ज़रूरतमंद के पास शेयर कीजिए, ठीक है, जिन्हें ज़रूरत है उनके पास शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही डिटेल में हम यहाँ पर Reading, एक एक वर्ड को मैंने रीड किया, आपने सीखा, वर्ड की मीनिंग बताई वो सीखा, सेकंड फॉर्म क्यों लगाया, फर्स्ट फॉर्म कब लगा, इसके अलावा प्रोनाउंसिएशन, उच्चारण सही क्या है ये हमने देखा, टेंस, टेंस आपको बताता हूँ, इसके अलावा मोरल भी मिलती है, और क्या चाहिए, सब चीज़ तो कंप्लीट है। स्पेलिंग, स्पेलिंग तो लिखा हुआ है ना, आप स्पेलिंग देखते जाइए, देखते जाइए क्या क्या लिखा हुआ है। कोई स्पेलिंग का कोई रूल नहीं होता, बार बार आप लिखेंगे आपको याद होता जाएगा। स्पेलिंग याद करने का एक ही तरीका है, कोई वर्ड आपको याद नहीं हो रहा है तो दस बार बीस बार लिखिए, अगले बार आप आराम से लिख लेंगे, ये गारंटी है। बताएंगे आज की स्टोरी कैसे लगी, प्लीज आप लोग लाइक करें, शेयर करें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे। नीचे टेलीग्राम का लिंक है, ज्वाइन कर लीजिए, नहीं तो टेलीग्राम में जाके vishnu_Atp सर्च कीजिए, ज्वाइन कर लेंगे, इसका pdf आपको वहां पे मिल जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।